हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम 10 क्वेश्चन देखने वाले हैं जो CTET से रिलेटेड होने वाली है। उससे पहले मैं नवीन आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है All About Special Education. चलिए आपके सामने फर्स्ट क्वेश्चन है, जो भाषा स्वाभाविक रूप से सीखी जाती है वह है। स्वाभाविक मतलब होता है नेचुरल। आपके सामने चार ऑप्शन है, ए देव भाषा, बी राष्ट्रभाषा, सी मातृभाषा या डी उपभाषा। जो इसका सही आंसर है वो दोस्तों बताओ क्या होगा। जो इसका सही आंसर है वो है जो भाषा स्वाभाविक यानी कि नेचुरल रूप से सीखी जाती है उस भाषा को मातृभाषा कहते हैं, यानी कि ऑप्शन सी। आपके सामने सेकंड क्वेश्चन है, अर्थ की गहनता को समझने में कौन सी पद्धति सर्वाधिक रूप से सहायक है। दोस्तों very important question, CTET में ये क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है तो इस पर ध्यान देना है। आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से एक सही है। जो सही है वो है बी मौन पठन। दोस्तों थर्ड क्वेश्चन है आपके सामने, वाणी दोष नहीं है। ए ध्वनि परिवर्तन और अस्पष्ट उच्चारण, बी धीमी या तेज गति से बोलना, सी हकलाना और तुतलाना या डी तीव्र अस्पष्ट वाणी। इसमें से एक सही है, वो कौन सा है? वो है बी धीमी या तेज गति से बोलना। धीमी या तेज गति से बोलना वो नॉर्मल बिहेवियर है, not a speech disorder. दोस्तों फोर्थ क्वेश्चन है आपके सामने, खेजड़ी का पेड़ मुख्य रूप से पाया जाता है। आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से एक सही है। ए समतल क्षेत्र, बी ठंडा क्षेत्र, सी रेगिस्तानी क्षेत्र, डी तटीय क्षेत्र। दोस्तों बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। दोस्तों इसका जो आंसर होगा वो होगा सी रेगिस्तानी क्षेत्र। खेजड़ी पेड़ रेगिस्तान इलाके में पाया जाता है। यह बिना पानी के भी उग सकता है। इसकी छाल का उपयोग दवाई बनाने के लिए किया जाता है तथा इसकी लकड़ी कीड़ों से प्रभावित नहीं होती है। तो दोस्तों ये चीज़ें इसके बारे में ध्यान रखना है आपको। दोस्तों फिफ्थ क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में सतत आकलन का सर्वाधिक उचित तरीका है। आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से एक सही है। ए हर पंद्रह दिन में सरल परीक्षा लेना, बी बच्चों को अपने अनुभवों को कहने लिखने के पर्याप्त अवसर देना, सी बच्चों से समूह में परियोजना कार्य करवाना, डी बच्चों से अनौपचारिक बातचीत करना। दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें ना एक चीज़ का ध्यान रखना जिससे आप डायरेक्ट आंसर पे पहुंच जाओगे। जहां पर भी बच्चों के अनुभव की बात आ जाए और उनके अवसरों की बात आ जाए, यानी कि आंसर वही होगा इसका। तो इसका आंसर जो हमको दिख रहा है वो है बी, बच्चों को अपने अनुभवों को कहने लिखने के पर्याप्त अवसर देना। इसका जो सही आंसर है वो है बी।
आपके सामने सिक्स क्वेश्चन है, मूल्यांकन शिक्षक की डैश में सहायता करता है। चार ऑप्शन आपके सामने, ए पाठ्यक्रम निर्णय, बी अनुदेशात्मक निर्णय, सी चयन निर्णय या डी तीनों, यानी कि ये सभी। जो इसका सही आंसर है दोस्तों बताइए वो क्या होगा। जो इसका सही आंसर है वो होगा दोस्तों ये सभी, यानी कि तीनों, ए बी सी। इसका जो सही आंसर है वो है डी, ये सभी। सेवन क्वेश्चन है आपके सामने दोस्तों, निम्नलिखित में से किस चित्रकला का नाम बिहार के किसी स्थान के नाम पर रखा गया है? आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से एक सही है और ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है CTET के लिए, तो इसका ध्यान रखना है। जो इसका सही आंसर है वो है मधुबनी चित्रकला। इसके बारे में कुछ जान लेते हैं दोस्तों। मधुबनी चित्रकला बिहार राज्य से संबंधित है। यह लोक कला का एक बहुत पुराना रूप है और इसका नाम मधुबनी के नाम पर रखा गया है। इस चित्रकला में प्राकृतिक वस्तुओं जैसे पत्तियां, फूल, जानवर, पक्षियों और मनुष्यों को चित्रित किया गया है। दोस्तों चित्रकला में प्राकृतिक रंगों का उपयोग किया जाता है। इसमें नील, हल्दी और सामान्य फूल से प्राप्त रंग होते हैं। चित्रकला को अधिक सुंदर बनाने के लिए पीसे चावल का एक विशेष प्रकार का पेस्ट बनाया जाता है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है सी, और जो बातें आपको अभी बताई गई है उसको विशेष ध्यान रखना है इस क्वेश्चन पे। दोस्तों एट क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन संतुलित आहार को सही ढंग से परिभाषित करता है? ए भोजन जिसमें प्रोटीन और विटामिन होते हैं, बी भोजन जिसमें अधिक मात्रा में फाइबर होता है, या सी भोजन जिसमें सही मात्रा में सभी खाद्य समूह होते हैं, या डी भोजन जिसमें लोह भरपूर मात्रा में होता है। दोस्तों जो इसका सही आंसर है वो है सी भोजन जिसमें सही मात्रा में सभी खाद्य समूह होते हैं। एक स्वस्थ आहार जिसमें सभी खाद्य समूह की सही मात्रा होती है और अच्छे स्वास्थ्य के लिए हमारे शरीर को पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्व प्रदान करते हैं, वो संतुलित आहार कहलाता है। इसमें फल, सब्जी, दूध, अनाज, दालें आदि शामिल होती है। तो दोस्तों इसका ध्यान रखना है। दोस्तों आपके सामने नाइन क्वेश्चन है, कक्षा में दृष्टिहीन बच्चों के समावेशन के लिए आप क्या करेंगे? आपके सामने चार ऑप्शन है। ए उन्हें भाषा संबंधित आसान कार्य देंगे, बी पढ़ाने के बाद उनसे कोई भी सवाल नहीं पूछेंगे, सी धीमी गति से पाठ पढ़ते हुए उसके वर्ण को विस्तार देंगे, या डी ब्रेल लिपि में सामग्री उपलब्ध होने की प्रतीक्षा करेंगे। दोस्तों बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। दोस्तों जो इसका सही आंसर होगा वो होगा सी, दृष्टिहीन बच्चों के समावेशन के लिए आप धीमी गति से पाठ पढ़ते हुए उसके वर्णन को विस्तार देंगे। ठीक है दोस्तों।
दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है ये टेंथ क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर भाषा शिक्षण का मुख्य उद्देश्य है। आपके सामने चार ऑप्शन है, इसमें से एक सही है। पहला ऑप्शन आपके सामने ए, चार अक्षर वाले शब्द पढ़ लिख लेना। बी, पाठ्य पुस्तक के अंत में दिए गए सभी अभ्यासों को पूरा करना। सी, दूसरों की बातों को धैर्य से सुनना और सुनी गई बात पर अपनी टिप्पणी देना। या डी, वर्णमाला को क्रम से याद रखना। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है सी, दूसरों की बातों को धैर्य से सुनना और सुनी गई बात पर अपनी टिप्पणी देना। आज की वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। I hope friends video आपको पसंद आई होगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लाता रहता हूं। जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thanks for watching.